नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का एक और फिर से आप सभी लोगों के अपने YouTube channel extra tips classes पर। काफ़ी बड़ी अपडेट सामने निकल करके आ रही है योगी आदित्यनाथ की तरफ से। जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि पिछले कुछ दिनों से लगातार बेरोजगारी के मुद्दे पे छात्र जो हैं वो आंदोलन कर रहे हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। अभी दो अक्टूबर को भी बेरोजगारी सत्याग्रह जो है वो किया गया था प्रयागराज में। इसी को लेकर के योगी आदित्यनाथ जी अब काफ़ी ज़्यादा गंभीर दिखाई पड़ रहे हैं और इसकी के लिए योगी आदित्यनाथ जी की तरफ से एक ऐतिहासिक फैसला लिया गया, काफ़ी बड़ा फैसला लिया गया है। और अब योगी आदित्यनाथ जी जो ये बेरोज़गारी का मुद्दा है इस पर काफ़ी ज़्यादा सक्रिय दिखाई पड़ रहे हैं। इसी की वजह से आज योगी आदित्यनाथ जी की तरफ से नए रोज़गार आयोग का गठन किया गया है। इस आयोग का क्या काम है, किस तरीके से काम करेगा और किस तरीके से यूपी में अब हर बेरोज़गार को सरकारी नौकरी मिलेगी, ठीक है, तो इसके बारे में पूरी पूरी बात बताऊंगा आप लोगों को, तो बने रहिए हमारे साथ में, वीडियो अंत तक देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन तमाम कैंडिडेट्स के लिए जो कि लेखपाल भर्ती 2020 की तैयारी कर रहे हैं। अगर आप लोग जीएस और ग्रामीण परिवेश को लेकर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करते हैं, आपको समझ नहीं आता है किससे स्टडी करें किससे नहीं करनी है, तो आप लोगों की सुविधा के लिए हमारी टीम के द्वारा ग्रामीण परिवेश के और सामाजिक अध्ययन के बहुत ही अच्छे नोट्स तैयार किए गए हैं। सामाजिक अध्ययन की अगर हम बात करें तो एक हज़ार ऐसे क्वेश्चनों को ढूंढ निकाला है हमारी टीम ने जो कि UPSSSC में अब तक बहुत बार रिपीट हुए हैं, ठीक है। और मार्केट में ऐसी कोई भी बुक अवेलेबल नहीं है जो कि आप लोगों के वन लाइनर फॉर्मेट में हो, तो मैं दिखा दे रहा हूँ आप लोगों को। इस तरीके से आप लोगों को ये नोट्स रहेंगे। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पर जा कर के आप इनको डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप लोग इन नोट्सों को अच्छी तरीके से याद कर लेते हो, एक हज़ार क्वेश्चन है और इस तरीके के क्वेश्चन है जिसमें आप लोगों को जीएस का कंप्लीट कवरेज दिया गया। अगर आप इनको तैयार कर लेते हो तो यकीन मानो कि सत्तर से अस्सी परसेंट जीएस में आप लोग अच्छी तरीके से स्कोर कर पाओगे। इसके अलावा ग्रामीण परिवेश की तो और भी अच्छी संपूर्ण नोट्स हैं हमारी तरफ से, क्योंकि यहाँ पे एक हज़ार ऐसे क्वेश्चन हमने तैयार किए हैं जो कि विभिन्न विभिन्न राज्यों में लेखपाल और पटवारी की परीक्षाओं में ग्रामीण परिवेश से संबंधित जितने ही प्रश्न हैं वो सारे के सारे आप लोगों को हमारे नोट्सों में मिल जाएंगे। तो ग्रामीण परिवेश और जीएस को लेकर के आप लोग चिंता छोड़ दीजिएगा, हमारे नोट्सों से अगर आप लोग तैयारी करते हो तो यकीन मानो कि बहुत ही अच्छा स्कोर कर पाओगे। और इसका जो हम प्रूफ बता रहे हैं आप लोगों को, दो हज़ार अट्ठारह में जो वीडियो का एग्ज़ाम हुआ था उसमें ग्रामीण परिवेश के सेक्शन में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे मैक्सिमम क्वेश्चन हमारे नोट्सों से ही आए थे। तो आप लोग अगर लेना चाहते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर के आप विजिट करके ले सकते हो। तो चलिए फाइनल में मुद्दे पे आते हैं कि यूपी सरकार का अब नया जो डिसीज़न है वो ये है कि अब बेरोज़गार जितने भी युवाएं हैं उन सारे के सारे युवाओं को सरकारी नौकरी मिल सके, इसलिए योगी आदित्यनाथ जी की तरफ से काफ़ी बड़ा ऐतिहासिक फैसला जो देखने को मिल रहा है। यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ क्या योगी सरकार की अब योजना है। तो देखिए, योगी सरकार की तरफ से पहली बार ऐसा कहा गया है कि गारंटी बनेगा रोज़गार आयोग, ठीक है। तो मतलब रोज़गार आयोग का यही काम है कि जितने भी खाली पद हैं जिन जिन विभागों में उन सारे पदों का ब्यौरा इकट्ठा करना होगा और इसके अलावा उन तमाम आयोगों को इनको उपलब्ध कराना होगा डाटा जिनको परीक्षा कराने की जिम्मेदारी दी, दी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर रोजगार आयोग का बस इतना काम रहेगा कि जितने भी खाली पद हैं उनको वक्त रहते पता लगाया जाए किस किस विभाग में कितने ज़्यादा खाली पद हैं, उन सरकारी खाली पदों का डाटा जो है वो भर्ती आयोगों को मुहैया कराना है। यहाँ पे देखेंगे आप लोग तो योगी आदित्यनाथ जी की तरफ से ये बताया गया है कि अब तक जब से योगी आदित्यनाथ जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें इनके द्वारा बताया गया था कि अब तीन महीने के अंदर अंदर परीक्षा करानी हो, छः महीने के अंदर नियुक्ति पत्र प्रदान करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अभी बहुत सारे कैंडिडेट कह रहे थे सर लगातार एक के बाद अपडेट निकल करके आ रही है और विज्ञापन देखने को नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे आप लोगों को मैं बता दूँ स्पष्ट तौर पे कि यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, अब सरकार की तरफ से आंकड़ा पेश किया गया। बहुत सारे कैंडिडेट कहते हैं सर ये फेक है, बट यहाँ पे हमारे चैनल के द्वारा कोई फेक न्यूज़ नहीं दी जाती है। हमारे चैनल की पूरी की पूरी टीम है पाँच सदस्यों की, उनका काम यही है कि जो भी न्यूज़ आए यूपी ट्रिपल एस सी की या फिर उत्तर प्रदेश की भर्तियों से रिलेटेड, तो सबसे पहले आप लोगों को न्यूज़ जो है वो दिखाई जाए, ठीक है। तो इसीलिए हमारी टीम पूरी की पूरी प्रयासरत रहती है कि सबसे पहले अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से ही दी जाए। तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग कि सितंबर का महीना पिछला था, ठीक है। तो अब तक कुल मिलाकर के एक लाख उन्नीस हज़ार छः सौ आठ रिक्त पदों का आंकड़ा जो है वो सामने आया है। तो आप देख सकते हो काफ़ी बड़ी संख्या में अलग-अलग विभागों में खाली पद पड़े हुए हैं। तो ये टीचर विभाग वाला नहीं है, ठीक है, टीचर्स वाला अलग है आंकड़ा, क्योंकि टीचर्स की तो भर्ती आप लोगों को पता है कि अभी पचास हज़ार आने वाली है। तो बहुत सारे कैंडिडेट कहते हैं नहीं सर इसमें टीचर वाली वैकेंसी भी मिला करके बता रहे हैं, ऐसा नहीं है बेटा। यहाँ पे आप लोगों को मैं बता दूँ, देखो निकायों में भर्ती होनी है आप लोगों की, लेखपाल भर्ती होनी है, ठीक है, और वो राजस्व निरीक्षक की भर्ती होनी, तमाम ऐसी भर्तियाँ हैं जो कि अब आप लोगों को देखने को मिले। कुल मिलाकर के अगर हम बात करें तो अभी सितंबर तक जो आंकड़ा सामने निकल करके आया है चार पाँच दिन पहले तक का, वो लगभग एक लाख बीस हज़ार नौकरियाँ जो हैं वो सरकार के पास में अलग अलग आयोग पर, जिन पर भर्ती प्रक्रिया बहुत ही शीघ्र आयोग जो है वो शुरू करने वाला है। देखिए थोड़ा सा सब्र तो आप लोगों को करना पड़ेगा, जब सरकार पूरा का पूरा देखिए एक सिस्टमेटिक ढंग से काम करता है आयोग और सरकार। देखिए सरकार की तरफ से डिसीजन दिया गया आयोगों की जितना भी खाली पद है उनका डाटा इकट्ठा किया जाए। देखिए डाटा आने के बाद में ही विज्ञप्ति तैयार होती है, उसी के बाद में आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट की जा सकती है। तो आप लोगों को थोड़ा सब्र करना होगा इसी की सुविधा के लिए। देखिए अक्सर क्या होता है, देरी इसलिए होती है क्योंकि आयोगों से ही ये बात कही जाती है कि अब आप लोगों को परीक्षा करानी है नई भर्ती, तो पहले पता करो कि कितने कितने पद किस किस विभाग में खाली हैं, तो उसमें टाइम बीत जाता है। बट अब आप लोगों को आने वाले समय में ऐसी दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा, सारी चीज़ें एक सिस्टमेटिक ढंग से काम करें। इसके लिए अब एक नया रोजगार आयोग का गठन किया गया है, ठीक है। तो इसका काम मैंने बताया कि जितने भी खाली पद हैं उन तमाम पदों की जानकारी जुटाना है। तो आप लोगों को थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। तो योगी आदित्यनाथ की सरकार जो है वो अपनी तरफ से काम कर रही है पूरा का पूरा, आप लोगों को भी थोड़ा सब्र करना पड़ेगा। देखिए तब तक आप लोग एक काम कर सकते हो, जैसे कि मैंने बताया कि अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो।
ये बात तो स्पष्ट है कि अक्टूबर के अंत तक आप लोगों को बहुत सारी ऐसी भर्तियां हैं जिनके लिए विज्ञापन जो वो देखने को मिले। आई होप अब आप लोगों को थोड़ी सी सरकार से उम्मीद तो बढ़ी होगी कि सरकार रोजगार को लेकर के थोड़ी सी गंभीर तो जरूर दिखाई पड़ रही है। तो दोस्तों इसी तरीके की और भी ज़्यादा खबरें पाने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए सब सिंपल है, आप लोगों को हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। वीडियो अगर थोड़ी बहुत भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। चलिए अब मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.